हाँ भाई, तो ये है बहुत ही बेहतरीन सवाल। अगर आपको इनिशियली क्लिक कर गया कि इसमें करना क्या है, तब तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, और अगर क्लिक नहीं किया तो इसमें उलझ जाओगे। ये इस प्रकार के सवाल वैसे होते हैं, घबराइए मत, मैं सिर्फ दिखता खतरनाक हूँ। ये खतरनाक नहीं है, लेकिन इनिशियल लेवल पर हो सकता है कि ये खतरनाक लगे। भाई एक इक्वेशन कुल दे रखी है और अननोन्स कितने हैं, तीन। यूजुअली क्या होता है, जितनी इक्वेशंस उतने अननोन्स। यहाँ पर तीन अननोन्स हैं, इक्वेशन एक है, लेकिन कुछ इंफॉर्मेशन और भी गिवन है कि we are looking for positive integral solutions. तो ये काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है। अब इस इंफॉर्मेशन को कैसे यूज करना है, चलिए भाई क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये नंबर बहुत ही प्यारा है। देखो क्या हो रहा है, x अगर इंटीजर है, y integer है, z integer है, तो ये जो क्वांटिटी है ये इवन क्वांटिटी होगी, ये भी इवन नंबर होगा, ये भी इवन नंबर होगा, तीनों का सम इवन है। खैर वो इंपॉर्टेंट बात नहीं है, लेकिन हर टर्म इंडिविजुअली इवन है। अब मैं एक काम करता हूं, एल एच एस में से two raise to power x बाहर निकाल लेता हूं, तो यहां पे क्या बचेगा, वन, ये y माइनस एक्स हो जाएगा, y x से बड़ा है, ये z माइनस एक्स हो जाएगा, z भी x से बड़ा है। अब ये जो नंबर है ना टू डबल थ्री सिक्स, इसको आप टू से डिवाइड करते जाइए। भाई अपने को टू का एक्सपोनेंट इसमें फाइंड करना है, उससे क्या बेनिफिट मिलेगा, जब आप इसको टू से डिवाइड करेंगे, करते जाएंगे करते जाएंगे, so you will find that two double three six is two raise to power five into seventy three. अब देखो ध्यान से जरा कि ये जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है ना, ये ब्रैकेट के अंदर, ये ऑड एक्सप्रेशन है। कैसे भाई, ये टू की पावर में कुछ लिखा हुआ है, ये इवन हो गया, ये भी इवन हो गया, और इधर प्लस वन लिखा हुआ है, तो ये जो चीज है दिस इज ऑड और ये ऑब्वियसली इवन है। सो ऑन कंपैरिजन यही एक पॉसिबिलिटी बनती है कि two raise to power x is equal to two raise to power five and the remaining expression is equal to seventy three. इसके सिवा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। समझ रहे हो बात को? चलिए तो फिर कंपैरिजन कर दिया हमने, तो यहां से x की वैल्यू फाइव आ गई बड़े ही आराम से। ये जो बचा कुचा एक्सप्रेशन है ये किसके बराबर है, सेवेंटी थ्री के।
सो यहां से व्हाट वी आर गेटिंग, ठीक है, फिर से हम यहां से कॉमन निकालते हैं। अब क्या कॉमन निकलेगा, two raise to power y minus x, अंदर क्या बचेगा, वन प्लस, और यहां पर टू की पावर अब क्या हो जाएगा, z minus x minus y minus x, तो z minus x minus y और माइनस माइनस प्लस हो गया, x से x कट जाएगा, यहां पे टू की पावर आ गई z माइनस वाई। अब 72 को फिर से ब्रेक करते हैं, टू से डिवाइड करते जाते हैं, तो दिस इज एट इंटू नाइन, ये ऑड नंबर होगा तो इसको नाइन के इक्वल होना ही पड़ेगा, इसको टू रेज टू पावर थ्री के इक्वल होना ही पड़ेगा। On comparison we are getting y minus x is equal to three. अच्छा, x हम ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं, वो कितना था, पाँच, तो y कितना आ गया यहाँ से, आठ, और बचा हुआ एक्सप्रेशन क्या है, one plus two raise to power z minus y is equal to nine, मतलब two raise to power z minus y is equal to eight, तो यहाँ से z माइनस वाई कितना आ गया, थ्री के इक्वल। Y हम ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं, तो z कितना आ जाएगा, थ्री प्लस एट बोले तो ग्यारह। X की वैल्यू पाँच, y की वैल्यू आठ, z की वैल्यू ग्यारह। बस समझ में आई क्या?